हेलो फ्रेंस, वेलकम टो ए 24 नॉलेज अफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आसाम राइफल की नियू रिकुर्मेंट नॉटिफिकेशन के ओनलाइन फॉर्म फिल अप प्रोसेस के बारे में, तो फ्रेंस आसाम राइफल में जो नॉटिफिके इसको चैक आउट कर सकते हैं, अगर आप अप अप्लाइ करना चाहते हैं, तो आप इस वेकेंसी के लिए ओनलाइन अप्लाइ कर सकते हैं, तो यहां पर फैंस, इस वेकेंसी से रेटेट जनकाई जैसे मैंने कहा, जोबरास्ता.com पर या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, दस्वी या बार्वी पास आउट आप हैं, आप इसके लिए अप्लाइ कर सकते हैं, बारा सो तीस टोटल पोस्त आपकी रहेंगी, अब बात करेंगे मोबाइल से कैसे आप इसमें आविदन कर सकते हैं, और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, अ यहां पर fancy instructions आपको दिये गए हैं, इनको आप जहां से चेक करेंगे, इसके बार नीचे आपको reprint form, मतलब आपके login का option भी आपको मिल जाता है, आप यहां से login कर सकते हैं, यहां पर सबसे पहले एक option है आपका advertisement 4 का, तो यहां पर देखिए advertisement, rifle, technical and tradesman, requirement, rally, 21, 22 आपको दिया गया है, आपका gender आपको select करना है, और state of origin आपको select करना है, मतलब आप कहा के निवासी है, वो आप यहां से select कर सकते हैं, तो आपको list मिल जाती है, आपके state की वो आप select कर लेंगे, trade किस trade के लिए आप apply करना चाहते हैं, जैसे मालेजी आप हवलदार के लिए apply करते हैं, तो इसके बाद यहां पर एक option है आपके category का तो जन्रल SC, ST, OBC, EWS जो भी आपका category है वो आप select करेंगे और इधान रखेगा SC, ST, OBC, EWS आपको select करके upload भी करना होगा अब जन्रल SC, ST, OBC जो भी आपके category है वो आप select कर सकते हैं अगर आप यहां पर economical vehicle section में आते हैं EWS में तो आप yes क देंगे data को इसके बाद friends से यहां पर आपको OK पर click करना है और यह जो process है आपकी यहां पर complete होने के बाद जो next page है जिससे आप यहां पर अपनी personal detail और basic जानकारी को फिल करेंगे वो आपका open हो जाएगा side थोड़ी slow है इसलिए आपको थोड़ा wait करना होगा और जैसे ही यह process complete होगी आपका वो page जो है वो open हो जाने वाला है इसके बाद friends यहां पर देखिए आपका जो next page है यह आपका open हो जाएगा और यहां पर आपको post का नाम आपकी category जेंडर आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा आपको यहां पर title आपका marital status क्या है वो आपको select करना है और आपका 12 digit का अधार का number आप यहां पर mention कर सकते हैं इसके बाद यहां पर है आपका नाम तो आपका जो भी नाम है वो आप friends एक capital letters में यहां पर enter करेंगे first name देना जरूरी है middle या last name है तो आप यहां पर उसकी entry कर सकते हैं अब यह ध्यान रखिएगा यहां पर आपको एक capital letters में ही entry करनी होगी इसके बाद next option आपके father name और mother name का है तो यह भी friends से आप अपने according यहां पर fill कर देंगे इसके बाद friends से यहां पर आपको आपका जो DOB है में इनसे date of birth है वो आपको enter करना है और इसका जो format है वो friends आपको जो format दिया गया है date इसके बाद आपको दिया गया है month और इसके बाद आपको यहां पर दिया गया है year इसमें ही आपको enter करना होगा आपका religion कौन सा है वो आपको select करना है आपका phone number with std code या फिर आपका mobile number आप यहां fill कर सकते हैं आपका mail id आप यहां fill कर सकते हैं और यह आपका active and valid होना चाहिए मैं अब यहां पर sample के तौर पर data को fill कर रहा हूँ आपका जो भी यहां पर active and valid data है वो आप यहां fill कर देंगे इसके बाद friends नीचे आपका state of origin आजाता है इसके बाद community आजाती है तो friends यहां पर इन में से कोई भी अगर आपकी community है आप उसे select कर सकते हैं और P.E.T. P.E.C. के दौरान आपको यह शो भी करना होगा नहीं तो आप इसे blank रहने देंगे आपको आपका address देना है तो address कैसा देंगी इसमें district and state आपका नहीं होना चाहिए आपको आपका normal जो भी आपका address है वो आप यहां पर enter करेंगे तो इसके लिए friends आप अपना normal address यहां पर fill कर सकते हैं इसके बाद यहां पर आपको देना है आपका district यहां पर देने के बाद आ आपका next option है आपके state का यापका state यहाँ पर आ जाएगा और इसके बार आपको यहाँ पर देना है आपका pin code तो friends यह आपका जो address है वो उसके according आप देंगे अब यह जो address है यह है आपका correspondence address मतलब 154 या present का address अगर यह fans अलग-अलग है तो आप इस पर tick कर सकते हैं और अपके अलग-अलग address की आप copy कर सकते हैं अगर यह stream है तो आप इसे untick ही रहने देंगे अब यहाँ पर आपकी category आती है तो आप यहाँ category देख सकते हैं यहाँ पर आ health आपको details देना ही होगी यहाँ पर next option आपका होता है diploma, ITI, BEAD, graduation इन में से कोई भी आपके पास है आप यहाँ पर जानकारी provide कर सकते हैं यहाँ पर ऐसे ही आपको दिया जाता है board का नाम तो आपका जो भी board का नाम है वो आप सलेट करेंगे आपका passing year क्या है तो आपको आपक technical qualification है आप उसकी जनकारी देना चाहें वो दे सकते हैं अगर आपके पास कोई other qualification है आप उसकी जनकार देना चाहें वो दे सकते हैं इसके बाद है certification तो certification या फिर experience from government और government इंस्टूट या organization तो यहाँ पर देखिए आप से कहा गया है typing speed आपकी 35 wordpress ने English में होनी चाहिए अब यहाँ पर friends आपने देखिए अगर कोई काम किया है तो आप यहाँ पर typing speed दे सकते हैं या फिर आपने कोई भी अगर आपने experience है तो आप उसकी जनकारी प्रोवाइड करना चाहें तो कर सकते हैं मैं यहाँ पर इसको zero छोड़ूँगा जैसे आपका automatic is zero है अगर यह मांगता ह यहाँ पर यहाँ पर टिक कर देंगे कोई दिककत नहीं होगी इसके बार रिकुर्मेंट टाइप आपका यहाँ पर है डिपार्टमेंटल गवर्मेंट है आप इसको यहाँ पर बिलैंक ही रहने देंगे इसके बार है डॉकुमेंट तो photograph and mark sheet document आपको अप्लोड करना है 30-50 क मतलब photograph jpg format में आप अप्लोड करेंगे 30-50 के बी में 10 का past mark sheet आप अप्लोड करेंगे 30-50 के बी में ID document आप कोई भी हाँ सलेट कर सकते हैं इसके बार place का नाम लिखेंगे मतलब कहां से आप इस form को fill कर रहे हैं वो आपको जानकारी देनी है इसके बार आपको capture code जो दिया गया है capture code फिल करना है और उसके बाद यहां से submit करना है submit करने से पहले friends एक बार data को verify करने चेक करने कोई भी कलती किसी भी step में है तो आप edit नहीं कर पाएंगे इस आप यहां से submit कर सकते हैं इसके बार friends यहां पर next option आपका open हो जाएगा यह है आपके print का और इसके लावा यहां पर आपका option होगा payment का तो आपको यहां पर देखिए print acknowledgement का option मिल जाता है तो आपकी जो ID नंबर है उसको friends आप अपने पास save करके जरूर रख लें इसके बार friends यहां पर आपको payment करना है तो आप bank चलान के थुरू payment कर सकते हैं या फिर आप online payment कर सकते हैं तो आप यहां पर जैसा भी payment करना चाहें वो आप यहां कर पाएंगे online payment के लिए आपको यहाँ पर link दिया गया है और चलान payment के लिए आपको friends यहाँ पर चलान की जो जानकारी है वो आपको यहाँ पर provide करनी होगी अब सबसे पहले click here for online payment पर आप click करेंगे apply करने के लिए fees को pay करने के लिए यहाँ पर आपको instructions मिलेंगे तो आप I have read पर click करेंगे इसके बाद यहाँ से proceed करेंगे इसके बाद फ्रेंस यहाँ पर आपको category select करनी है तो आपको यहाँ पर application fees से group C select कर सकते हैं यहाँ पर फ्रेंस आपको नाम आपका जो father name है आपका जो date of birth है आपकी जो trade है किस trade से आपने इसको apply किया है उस trade को friends आप यहाँ से select करेंगे आपकी category आपको यहाँ select करनी होगी इसके बाद friends state select करना होगा किस state से आपने इस form को fill किया है वो आप यहाँ पर fill कर सकते हैं इसके बाद friends application fees आपको यहाँ पर इस capture code को fill करना है इसके बाद दुबारा से नाम, date of birth, mobile number, mail ID और इस capture code को fill करने के बाद आप यहाँ से submit कर सकते हैं और उसके बाद friends आप अपना जो payment है वो किसी भी bank के credit card, debit card, net banking से complete कर सकते हैं इसके बाद friends यहाँ पर देखिए multiple options आपके सामने आ जाते हैं चाहे आप net banking user हैं चाहे आप credit card या debit card user हैं आप यहाँ से अपने payment को confirm कर सकते हैं UPI का option है, bank branch का option है आप यहाँ से जैसे भी payment करना चाहें वो आप कर सकते हैं, verify कर सकते हैं इसके बाद friends आप यहाँ पर देखिए जो आपका next option है इसमें आपको print application या payment status का जो option है वो आपको यहाँ मिल जाएगा, आप यहाँ पर click करेंगे और आपके final print out को जो print है वो निकाल कर अपने पास आप रख लेंगे future use के लिए, future reference के लिए तो यहाँ पर friends हमने बात की Assam Rifle, Rifleman requirement 2021 का online form mobile से आप कैसे fill कर सकते हैं इसके बारे में अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है आप चाहते हैं ऐसे ही updates आपको लगातार मिल सके तो like, subscribe and share जरू कीजिए बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रही हमारे साथ, देख ते रही हमारा YouTube चैनल एनलास, थैंक्स पूर वाचिंग